अगर आप जानना चाहते हैं कि जून मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपकी एनर्जीज होंगी, क्या आपके Partner की एनर्जीज रहेंगी, कैसे छोटी छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप जून मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को काफ़ी हद तक बेहतर कर सकते हैं, तो let me tell you, I am Kiran Shahppuri and I am a tarot card reader, astrologer, psychologist, NLP practitioner, hypnotherapist and a relationship expert. और ये आप लोगों के लिए जून 2023 की लव टैरो रीडिंग है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, आपके नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो इंतज़ार किस बात का है, चलिए जी आपकी लव लाइफ जून मंथ के लिए देखते हैं। तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि जून 2023 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए सबसे पहली चीज़ मुझे दिख रही है कि सेंटिमेंट्स, इमोशंस, फीलिंग्स मिसिंग हैं। आप कहीं बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं, थोड़े से मैनिपुलेटिव, थोड़े से डिप्लोमेटिकली भी आप रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ Aries बहुत ही कम, देखिए मैं फिर से जोर देकर कह रही हूँ कि कुछ Aries के लिए हो सकता है आपको ऐसा लग रहा है कि आपके Partner ने आपको यूज़ किया, अदरवाइज़ कहीं देखिए Aries आपकी ही थोड़ी सी मैनिपुलेटिव सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए transformative love, violets are blue, loyalty and fire in my soul के कार्ड्स कहते हैं कि आपको इस चीज़ का एहसास है कि आपके Partner या तो बहुत लॉयल हैं, बहुत कमिटेड हैं आपके लिए, या फिर आपके भी मन में आपके Partner के लिए ही लॉयल्टी है। यानी कि देखिए अगेन मैं कहूँगी जून मंथ में अगर इमोशंस फीलिंग्स मिसिंग हैं, that doesn't mean कि आपके मन में उनके लिए इमोशंस और फीलिंग्स ही नहीं हैं। कभी-कभी ऐसे सर्कमस्टांसेस होते हैं जहाँ पे हमें लॉजिकली चीज़ों को डील करना पड़ता है, हमें थोड़ा प्रैक्टिकल होना पड़ता है। तो जून मंथ में कुछ ऐसा सा रहता हुआ दिख रहा है। एंड फिर से मैं कहूँगी डीपर लेवल के लिए लॉयल्टी का कार्ड कहता है जो भी आप कर रहे हैं, जो भी हो रहा है, आपको इस चीज़ का एहसास है या तो आपके मन में सिर्फ और सिर्फ आपके Partner के लिए लॉयल्टी है या आपके Partner बहुत लॉयल हैं और कहीं ये Relationship आपकी लाइफ में काफ़ी चेंजेस लेकर आया। एंड कहीं डीपर लेवल के लिए बहुत एक एंथुजियाज्म, बहुत एक एक्साइटमेंट भी आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए देखिए कहीं again sentiments, emotions, enthusiasm, excitement missing रहता हुआ दिख रहा है।
स्पेसिफिकली देखें तो सबसे पहला कार्ड है पेज ऑफ सोर्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या जून स्टार्टिंग में आपकी बड़ी एक क्यूरियोसिटी वाली एनर्जीज रह रही हैं, जहाँ पे किसी चीज़ को जानना चाह रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है आप अपने Partner को सोशल मीडिया पे बहुत स्टॉक कर रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि अदरवाइज़ भी आप अपने Partner की हर you know activity पे नज़र रखे हैं, या फिर Partner से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन है, कोई न्यूज़ है, उसको जानने के लिए बहुत क्यूरियस हैं। तो देखिए, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा सबके लिए डिफ़र करेगा। ये कार्ड कहीं किसी चीज़ को लेकर एक क्यूरियोसिटी रहने की बात करता है, या मैं कह सकती हूँ किसी चीज़ को जानने को लेकर एक क्यूरियोसिटी रहने की बात करता है। एंड देखिए, जो भी हो कहीं बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होके चीज़ों को डील कर रहे हैं, और कहीं you know एक बहुत जो आप चाहते हैं, जैसे आप चाहते हैं उसी तरीके से आप चीज़ों को चाहते हुए दिख रहे हैं। यानी कि आप एक स्टेबिलिटी चाह रहे हैं, कमिटमेंट चाह रहे हैं और प्रैक्टिकल लेवल पे चीज़ें चाह रहे हैं। आप सिर्फ बातें नहीं चाह रहे हैं, आप सिर्फ एक इमेजिनरी you know relationship नहीं चाह रहे हैं, आप सिर्फ एक अगेन मैं कहूँगी कि Relationship जिसमें बातें हो रही हैं, फिज़िकल एक कनेक्ट नहीं है, या फिज़िकल एक मिलना नहीं है, या फिज़िकल प्रैक्टिकल कॉन्क्रीट लेवल पे कुछ नहीं है, वो नहीं चाहते हुए दिख रहे हैं। आप इन्हीं चीज़ों को ज़्यादा अहमियत दिख रहे दे रहे हैं। एंड एंड जून के लिए यहाँ पे मैजिशियन रिवर्स का कार्ड कहता है या तो आप थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली, थोड़ा सा मैनिपुलेटिव तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि भाई आपके Partner कहीं आपको यूज़ कर रहे हैं। देखिए, फिर से मैं जोर देकर कहूँगी ये बहुत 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 कम Aries के लिए रहेगा। थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग भी आप रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ Aries के लिए हो सकता है कि जून एंड में या तो आप ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं किसी चीज़ को लेकर, या फिर आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा हिल रहा है। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है हार्ट ऑन लॉकडाउन। बहुत क्लियरली ये कार्ड कहता है कि आपके Partner ने अपने दिल पे ताला लगा लिया है, मोटा सा बड़ा सा, और जो भी वो फीलिंग्स, इमोशन, सेंटिमेंट्स आपके लिए महसूस करते हैं, या जो भी उनके मन में Love है, फीलिंग्स हैं, मोहब्बत हैं, उनको अपने दिल से ही बाहर नहीं निकलने दे रहे हैं। यानी कि कहीं you know feelings हैं, इमोशंस हैं, Love है, प्यार है, मोहब्बत है, लेकिन खुद को भी नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं, खुद को भी नहीं you know acknowledge कर रहे हैं, खुद से भी और आपको भी बिल्कुल भी नहीं एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि अपने प्रोफेशनल फ्रंट, अपने करियर पे वो फोकस करना चाह रहे हैं, या फिर उनको ऐसा लग सकता है भाई पीछे उन्होंने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी और अब वो इस Relationship पे और फोकस नहीं करना चाहते हैं।
लेकिन देखिए मिड जून के लिए यहाँ पे the real deal and king of wands के कार्ड्स कहते हैं, उनको ये एहसास हो सकता है कि आप उनके लिए बेस्ट हैं, ये Relationship बेस्ट है, ऐसा Relationship किसी और का नहीं होगा, या फिर उन्होंने अपनी लाइफ में कभी नहीं एक्सपीरियंस किया, आपके जैसा इंसान कभी लाइफ में नहीं एक्सपीरियंस किया। और देखिए कहीं एक एंथुजियाज़म, एक स्पार्क, एक एक्साइटमेंट किसी चीज़ को लेकर अपनी पर्सनल लाइफ में या फिर इस Relationship को लेकर रहता हुआ दिख रहा है। और हो सकता है कि वो थोड़ा सा बोल्डली, करेजियसली कुछ एक्शन इनिशिएटिव्स भी लें। वो एक नई बिगनिंग आपके साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे टेन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि पुरानी चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग आपके साथ करना चाह रहे हैं। हालांकि देखिए इतना आसान उनके लिए नहीं हो रहा है, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है, थोड़ा सा एक डिस्कम्फर्ट भी रहता हुआ दिख रहा है। इन द प्रोसेस देखिए मॉरल वैल्यूज़, एथिक्स या फिर प्रिंसिपल्स को वो नहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना चाह रहे हैं। उनको ऐसा लग रहा है कि भाई जो सही है वो सही है, जो गलत है वो गलत है। तो राइट एंड रॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को डील कर रहे हैं। इन द प्रोसेस कहीं you know अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट, अपनी इंटीग्रिटी, अपनी एक जिसे बोलते हैं ना, फिर से मैं कहूँगी कि सेल्फ रिस्पेक्ट को मेंटेन करना चाह रहे हैं, उसको नहीं वो कॉम्प्रोमाइज़ करना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं Aries की जून मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जून मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है रियलाइजेशन। और ये कार्ड कहता है कि किसी चीज़ का एहसास, किसी चीज़ की रियलाइजेशन आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को रहती हुई दिख रही है। ये सबके लिए डिफ़र करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आपसे कोई गलती हुई Aries, या फिर आपके Partner से कोई गलती हुई, उस चीज़ का एहसास हो रहा है। और कहीं देखिए नाइट ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है शायद अपोलोजाइज भी करना चाहते हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। इस कार्ड को जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, इसमें जो फिगर हैं उनके हाथ में फ्लावर्स हैं और देखिए यहाँ पे एक एनवलप भी है। तो इस कार्ड का मतलब यही है कि गिफ्ट्स के थ्रू या फिर फ्लावर्स देके, चॉकलेट्स देके या कोई गिफ्ट अगेन देकर या किसी जेस्चर से सामने वाले को बताना चाह रहे हैं कि भाई गलती का एहसास है एंड you know reconcile करना चाह रहे हैं अगर कुछ इश्यूज, कुछ मसले आप दोनों के बीच में चल रहे हैं। लेकिन यहाँ पर ये कार्ड रिवर्स था तो अगेन मैं कहूँगी करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पर देखिए रियलाइजेशन का एक और मतलब हो सकता है कि आप दोनों को ही इस चीज़ का एहसास है कि आप दोनों एक दूसरे के लिए बहुत अहम हैं, यानी कि आपको इस चीज़ का एहसास है कि Partner आपके लिए बहुत अहम है, Partner को एहसास है Aries कि आप उनके लिए बहुत अहम हैं। और कहीं इस चीज़ को अगर हम इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो नाइट ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक्सप्रेस करना चाहते हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। और कहीं देखिए इमेजिनरी वर्ल्ड में ये एक Relationship ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, यानी कि आप दोनों सोच बहुत रहे हैं लेकिन प्रैक्टिकल रियलिस्टिक स्टेप्स नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। कहीं एक इमेजिनरी वर्ल्ड में ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं, कहीं you know mind में चीज़ों को ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं। अगेन रियलाइजेशन है, देखिए रियलाइजेशन के कार्ड को एक बारी फिर से आप देखें, इसमें बल्ब के अंदर हार्ट बना हुआ है, तो प्यार है, मोहब्बत है, इस चीज़ की रियलाइजेशन है, गलती हुई है उस चीज़ की रियलाइजेशन है। अगेन माफ़ी मांगना चाह रहे हैं, अपोलोजाइज़ करना चाह रहे हैं, गिफ्ट दे के एक जेस्चर, फ्लावर्स, चॉकलेट, लेकिन नहीं ऐसा कर पा रहे हैं आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक। यहाँ पे two of pentacles reverse and autumn के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं टू माइंड्स में रहते हुए दिख रहे हैं। सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन देखिए इसी की वजह से ज़्यादा मुझे रहता हुआ दिख रहा है। कोई और भी रीज़न हो सकता है इस Relationship में रहें, मूव ऑन कर जाएं। ये सिर्फ अगेन एग्जाम्पल है, मैं ये नहीं कह रही कि सभी की ऐसी एनर्जीज होंगी, कुछ की हो सकती हैं, या फिर कोई भी और चीज़ हो सकती है जिसको लेकर टू माइंड्स में है, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि एक स्टेबिलिटी इस Relationship में नहीं आ रही है, कभी इन कभी आउट वाली एनर्जीज़ हैं, कभी you know एक टुगेदरनेस वाली एनर्जीज़ हैं, कभी एकदम से एक डिस्टेंस वाली एनर्जीज़ हैं। ये सबके लिए डिफ़र करेगा। तो मैं यही कहूँगी एक फ्लक्चुएटिंग सी एनर्जीज़ हैं, ना पूरी तरीके से आ रहे हैं ना पूरी तरीके से आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक जा रहे हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे डिसीजन एंड चॉइस के सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन टू ऑफ पेंटिकल्स के नीचे ऑटम का कार्ड कहता है कि letting go of certain things एक रीज़न हो सकती है डिसीजन और चॉइस का, यानी कि कुछ चीज़ों को या किसी चीज़ को let go करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। ये भी सब Aries और उनके Partner के लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी इश्यूज़ हैं, मसले हैं, उनको let go करके रिकनसाइल करना चाह रहे हैं। अगर कुछ इश्यूज़ और मसले इस Relationship में रह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि ना तो कम्प्लीटली आ रहे हैं ना कम्प्लीटली जा रहे हैं, तो इसी चीज़ को let go करके एक स्टेबिलिटी लाना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि इस Relationship को किसी लेवल पे एंड करके you know नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। तो अगेन मैं कहूँगी कि सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफ़र करेगा। यहाँ पर ये कार्ड कहते हैं कि टू माइंड्स में रहते हुए दिख रहे हैं, डिसीजन चॉइसेस नहीं ले पा रहे हैं, फ्लक्चुएटिंग एनर्जीज हैं और कहीं एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी नहीं है, और इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी एक फ़िक्र, एक चिंता एंड जून में रहती हुई दिख रही है। और इस कार्ड को देखकर आपने परेशान नहीं होना है Aries.
क्योंकि ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ जून मंथ की रीडिंग है। जून मंथ में भी ये कार्ड कहीं एंड जून के बारे में ज़्यादा बताता है और यहाँ पे सबके लिए फ़िक्र चिंता के लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन plenty of fish in the sea का कार्ड कहता है या तो Aries आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक और ऑप्शंस को एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं और लोगों से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि भाई इतने लोगों से कनेक्ट किया लेकिन Partner जैसा नहीं मिला और Partner के साथ छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले चल रहे हैं। तो देखिए सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन यस एंड जून में कुछ टाइम के लिए एक फ़िक्र, एक चिंता रहती हुई दिख रही है। एंड ये थी Aries आप लोगों के लिए जून 2023 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।